Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. जैसा कि आप लोग इस बात से बहुत ही परेशान है कि जो जब तक इस पुरानी वैकेंसी का रिजल्ट नहीं आता है, यानी कि bihar shikshak bharti 2023 का जब तक रिजल्ट यहाँ पब्लिश नहीं किया जाता है, तब तक बिहार बीपीएससी फेज 2.0 का नोटिफिकेशन नहीं जारी किया जाएगा। तो इसी के लिए क्या हुआ था कि यहाँ पर बिहार गवर्नमेंट ने एक एसएलपी दायर किया था सुप्रीम कोर्ट में, जिसका कि फैसला 9 अक्टूबर को आप लोगों को देखने को मिला था। वहीं उसका नेक्स्ट डेट 13 अक्टूबर था, जिसमें कि यहाँ पर फैसला क्या हुआ है कि फिर से यही निकल के आया है कि जो अगस्त में जिस जज के बेंच पे ये फैसला आया था कि बीएड को पीआरटी से बाहर किया जाएगा, फिर से वही जज के बेंच पे इस केस को रेफर कर दिया गया है। और जो आज सुनवाई हुआ, ये सुनवाई दो मिनट भी नहीं चला, दो मिनट में ही ये सुनवाई को ख़त्म कर दिया गया है। और जिसके कि जज थे ए एस बी बोपन्ना और एम एम सुंदरेश। तो इन्होंने क्या किया है कि इस जो ये जो केस था, जिसका कि केस नंबर अगर आप लोग देखिएगा तो ग्यारह अट्ठाईस दो हज़ार तेईस, वहीं आइटम नंबर छः था और केस नंबर सेवन था, जिसको कि वो फिर से रेफर कर दिए गए हैं जे अनिरुद्ध बोस की, जो कि पहले ही सुप्रीम कोर्ट में फैसला बीएड के खिलाफ सुना दिए थे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको चाक्षु प्रकाशन की बीपीएससी फेज टू के बुक्स के बारे में बताना चाहती हूँ। ये तीनों बुक बहुत ही अच्छी है। बीपीएससी का जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग इसको तैयार किया गया है। इन तीनों बुक माध्यम से आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा होगा। एंड अगर ये बुक आप लेना चाहते हैं तो प्लीज DESCRIPTION बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसको चेकआउट जरूर करें। ये स्टडी गाइड है। अगर आप नौ से दस, ग्यारह से बारह के लिए अप्लाई करेंगे तो ये बुक आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकते हैं। इसमें क्वेश्चन पेपर भी मिलेगा, साथ में स्टडी गाइड है तो पूरा एग्जाम पैटर्न के अनुसार पूरी थ्योरी तैयार की है। और यहाँ पर आप जानते हैं कि लैंग्वेज का सेक्शन और जीएस का सेक्शन भी आएगा, तो आपको सॉल्व्ड पेपर के साथ साथ एमसीक्यू भी मिलेगा। तो अगर आपका सब्जेक्ट Sanskrit रहा हो तो ये बुक आप ले सकते हैं। तो चलिए मैं आपको पीडीएफ दिखा देती हूँ, जहाँ से आपको अनुमान लग जाएगा कि यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से सारे चीज़ें इस बुक में आपको डिटेल्स में दी गई है। तो ये बुक आप लोग जरूर परचेज करें अगर आप लोग अपनी तैयारी अच्छी करनी चाहते हैं तो। इस एक बुक के माध्यम से आप अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी कर सकते हैं, जिससे कि आपका एग्जाम बिल्कुल निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, भले ही पीआरटी का रिजल्ट में लेट हो, लेकिन यहाँ पर नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट है जो आपको बहुत ही जल्द देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, बीएड और डीएलएड का मामला नहीं है, यहाँ सिर्फ बीएड वाले ही हैं, तो ये बहुत ही जल्द आपको रिजल्ट मिल जाएगा। यानी कि मे भी हो सकता है कि सोलह अक्टूबर को नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट है जो पब्लिश कर दिया जाएगा। और ये भी तो इनके रिजल्ट से तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पर मेन पीआरटी का मामला है, जिसका कि अभी तक बिहार गवर्नमेंट ने जो एसएलपी दायर किया है उसके कारण इनका रिजल्ट है जो रोक के रखा गया है। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर डेट पर डेट कब तक मिलता है, जिसके कारण कि अभी तक पीआरटी का रिजल्ट को रोक कर रखा गया है। अब बात करते हैं हम लोग कि जो सोलह अक्टूबर को रिजल्ट आने वाला है वो बीएड के फेवर में आएगा या डीएलएड के फेवर में। तो यहाँ ये तो कहना मुश्किल है कि जो फैसला किसके खिलाफ आएगा।
तो जो भी है आपको 16 अक्टूबर को ये जरूर पता चल जाएगा कि बीएड के फेवर में फैसला आ रहा है या डीएलएड के फेवर में फैसला आ रहा है। यहाँ आप लोग उम्मीद यही करके चलिए कि जो फैसला है पहले फैसला को ही दोहराया जा-, जा-, जाएगा, क्योंकि ये फैसला भी क्या है, अनिरुद्ध बोस जो कि पिछले बार अपना फैसला सुनाए थे उन्हीं के बेंच पे फिर से इनको भेजा गया है। अब यहाँ पर BPSC TRE 2.0 का नोटिफिकेशन आपको कब तक देखने को मिलेगा, तो आप मान के चलिए कि BPSC TRE 2.0 का नोटिफिकेशन है जो आपको इसी मंथ के लास्ट तक देखने को मिल जाएगा। और अगर आप लोग बोलिएगा कि इसका एग्जाम क्या दिसंबर में हो जाएगा, तो ये बात आप लोग एकदम मान के चलिए कि दिसंबर मिड तक इसका एग्जाम है जो बीपीएससी कंडक्ट करवा लेगी, क्योंकि आपने पहले भी देखा था कि नोटिफिकेशन जब आया था तो इस पर भी बहुत सारे केसेज आई थी, लेकिन बीपीएससी ने अपना टाइम पे ही क्या किया, अपना एग्जाम कंडक्ट करवा लिए हैं। तो आप लोग यही मान के चलिए कि आपका एग्जाम है जो दिसंबर में कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो इसीलिए आप लोग अभी भी अपने पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, क्योंकि आपका नोटिफिकेशन आएगा, फॉर्म फिल होगा, उसके बाद हो सकता है कि आपका तुरंत एग्जाम ले लिया जाए और आपको एग्जाम की तैयारी के भी टाइम नहीं मिलेगा। हम नेक्स्ट डेट तो आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि नेक्स्ट डेट हम लोग को 16 अक्टूबर को सुनवाई होगी। अब देखते हैं कि जो सुनवाई में क्या निकल के सामने आता है। तो आज के फैसले में क्या जजमेंट आया उसके बारे में मैं आपको बता दी। वहीं पर आपको ये भी मैंने बता दिया कि जो इसका है जो नोटिफिकेशन में क्या जो सेकंड वैकेंसी हम लोग का आने वाला है उसके नोटिफिकेशन में लेट होगा। तो देखिए नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का रिजल्ट दे देते हैं, उसके बाद नेक्स्ट वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगी। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.